हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं कुंदन सिंह, आप सभी को मेरे YouTube channel TVL coaching में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम टेंथ क्लास से रिलेटेड कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट objective question का अध्ययन करेंगे, जो Bihar polytechnic paramedical entrance exam के लिए भी काफ़ी अनिवार्य है तथा साथ ही साथ यह मैट्रिक एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़रूरी है। इस वीडियो में हम नियंत्रण और समन्वय पाठ से related most important important objective question का अध्ययन करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। लगातार आप मेरे वीडियो पर बने रहिए और इस वीडियो से लाभ उठाइए। तो पहला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण जो होता है वह किसके द्वारा होता है? तो राइट ऑप्शन होगा तंत्रिका तंत्र एवं कुछ रसायनों के द्वारा यह प्रक्रिया संपन्न होती है। मतलब हमारे शरीर में जितनी भी क्रिया होती है, जैसे जनन, श्वसन, पोषण, उत्सर्जन, तो ये सारी क्रिया किसके द्वारा होती है? तंत्रिका तंत्र और कुछ केमिकल हार्मोन के द्वारा यह संभव होता है। सेकंड क्वेश्चन है, एबेसिसिक एसिड किस प्रकार का रसायन है? एबेसिसिक जो एसिड है वह किस प्रकार का रसायन है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा यह वृद्धि रोधक रसायन है, यह वृद्धि को कम करता है। अगला प्रश्न है, बीज रहित पौधों के उत्पादन में ये सहायक है। इनमें से कौन बीज रहित पौधों के उत्पादन में सहायक है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑक्सीजन एवं जिबरेलिन्स दोनों हार्मोन काफ़ी महत्वपूर्ण है इस कार्य को अंजाम देने में। अगला प्रश्न है, इनमें कौन फल पकाने के लिए प्रयुक्त होते हैं? मतलब इनमें से कौन ऐसा रसायन है जो फल को पकाता है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा एथिलीन नामक जो हार्मोन है वह फल को पकाता है। और हार्मोन क्या है? तो हार्मोन एक कार्बनिक पदार्थ है। अगला प्रश्न है, मनुष्य मस्तिष्क का कौन सा भाग, मतलब मनुष्य का दिमाग का कौन सा भाग हृदय स्पंदन तथा श्वसन गति की दर को नियंत्रित करता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मेडुला। मतलब दिमाग का मेडुला नामक जो भाग होता है वह हृदय स्पंदन और श्वसन की गति को नियंत्रित करता है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन बुद्धि और चतुराई का केंद्र है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में ये पूछा गया है। इस सवाल का राइट ऑप्शन होगा सेरिब्रम। याद रखना है, दिमाग का सेरिब्रम नामक जो केंद्र होता है वह बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र होता है।
अगला प्रश्न है, हार्मोन स्रावित होता है। हार्मोन किस ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा अंतःस्रावी ग्रंथि। याद रखना है, अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा हार्मोन स्रावित होता है। और यदि पित्ताशय का बात किया जाए तो जो पित्त जो होता है वह यकृत द्वारा स्रावित होता है। यकृत भी एक ग्रंथि है, यह मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि है जिसको हम लीवर भी कहते हैं। अगला सवाल है, एंड्रोजेन क्या है? एंड्रोजेन क्या है? तो एंड्रोजेन जो है वह नर लिंग हार्मोन है। यह सिर्फ पुरुषों में पाया जाता है, स्त्रियों में यह न होता है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, एस्ट्रोजेन स्रावित होता है। एस्ट्रोजेन नामक जो हार्मोन है वह किसके द्वारा स्रावित होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा अंडाशय द्वारा। इस तरह यह हार्मोन स्त्रियों में पाया जाता है, पुरुषों में नहीं पाया जाता है, क्योंकि अंडाशय जो होता है यह पुरुष में ना होता है, स्त्री में होता है। तो इस तरह बायोलॉजी के शुरुआती चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन खत्म हुआ। अब लास्ट में इस चैप्टर से रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको हम देखेंगे, क्योंकि 10 क्लास के बायोलॉजी में शुरू में भी उस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ है और लास्ट में भी दिया हुआ है। तो अब लास्ट वाला को देखते हैं। तो इस, इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में नहीं पाया जाता है, इनमें से कौन पेड़ पौधों में न होता है? तो तंत्रिकीय नियंत्रण जो होता है यह पेड़ पौधों में न होता है, बाकी सब होता है। सेकंड क्वेश्चन है, बाह्य उच्छेपनों के प्रभावों से पौधों में होने वाली गति को हम क्या कहेंगे? तो उस गति को हम अनुवर्तनी गति नाम देंगे। और अनुवर्तनी गति जो होती है इसको दो भागों में बांटा गया है, गुरुत्वानुवर्तन जो जड़ द्वारा गति होती है और प्रकाश अनुवर्तन जो धर द्वारा गति होती है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। सवाल है, निम्नलिखित पादप अंग प्रकाश अनुवर्तन को प्रदर्शित करता है। तो प्रकाश अनुवर्तन जो होता है वो धर में होता है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ख एवं ग। मतलब यह, यह जो होता है तना में भी होता है और पत्ती में भी होता है, तो राइट ऑप्शन घ होगा। अगला सवाल है, पराग नलिका की बीजांड में होने वाली गति प्रदर्शित करती है। तो पराग नलिका में जो के जो बीजांड में जो गति होती है उस गति को हम रासायनिक अनुवर्तन नाम देंगे, क्योंकि वह केमिकल के द्वारा होती है। अगला सवाल है, पौधों में कौन अंग गुरुत्वानुवर्तन दर्शाते हैं? तो अभी हम बताएं, प्रकाश अनुवर्तन का मतलब पेड़ पौधे का जो जमीन से ऊपर वाला जो भाग है वह प्रकाश की ओर गति करता है, इसलिए उसको हम प्रकाश अनुवर्तन बोलेंगे। और पेड़ पौधों के जमीन के नीचे वाला जो भाग है वह पृथ्वी की ओर गति करता है, इसलिए उसको हम गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वानुवर्तन बोलेंगे। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? जड़ जो होगा राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि जड़ ही पेड़ पौधों का एक ऐसा अंग है जो गुरुत्वानुवर्तन दर्शाता है।
अगला सवाल, ओकिजिन का संश्लेषण होता है। ओकिजिन जो हार्मोन होते हैं उनका संश्लेषण कहाँ होता है? तो स्तंभ शीर्षों की सहायता से इनका संश्लेषण होता है। अगला सवाल है, साइटोकाइनिन का संश्लेषण कहाँ होता है? तो साइटोकाइनिन जो होते हैं उनका संश्लेषण जो होता है वह ख एवं ग दोनों में होता है, यानी जड़ों में भी होता है और भ्रूण पोष में भी होता है। अगला सवाल है, कोशिका दीर्घन द्वारा तने की वृद्धि करते हैं। कोशिका दीर्घन द्वारा तने की वृद्धि करते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ओकिजिन जो होगा, इसका राइट ऑप्शन होगा, क्योंकि इसी हार्मोन द्वारा यह गति होती है, यही वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, किस पादप हार्मोन के उपयोग से बृहत आकार के फलों एवं फूलों का उत्पादन किया जाता है? सवाल है, किस पादप हार्मोन के द्वारा बड़े आकार के फलों एवं फल फूलों का उत्पादन किया जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा जिबरेलिन्स नामक हार्मोन के द्वारा यह प्रक्रिया संपन्न होती है। अगला प्रश्न है, गैस के रूप में पाए जाने वाला हार्मोन कौन है? तो एथिलीन जो है, एथिलीन को ही, एथिलीन जो है यही गैस के रूप में पाए जाने वाला हार्मोन है जो फल को भी पकाता है। याद रखना है, फल पकाने वाला, वाला हार्मोन कौन है? तो एथिलीन। और गैस के रूप में पाए जाने वाला हार्मोन कौन है? तो एथिलीन। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस पादप हार्मोन को पौधों पर छिड़कने से शीघ्र ही पत्तियों का विलगन हो जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा एबिसिक अम्ल, एबी एबसीसिक अम्ल। एबसीसिक अम्ल का छिड़काव करेंगे तो सारी पत्तियां पेड़ पौधों से अलग हो जाएगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कौन कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन को अवरुद्ध करता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा एबेसिसिक अम्ल ही इसका राइट ऑप्शन होगा। यही कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन को अवरुद्ध करता है, यानी रोकता है। अगला सवाल है, कौन से हार्मोन के प्रयोग से पत्तियां अधिक समय तक हरी और ताजी बनी होती है? मतलब किस हार्मोन के द्वारा जो पत्तियां होती है वह अधिक समय तक हरी एवं ताजी दिखाई देती है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा साइटोकाइनिन नामक हार्मोन के द्वारा यह संभव हो पाता है। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन जीर्णता को रोकते हैं एवं क्लोरोफिल को काफी समय तक नष्ट नहीं होने देते हैं? तो इसका सही आंसर होगा साइटोकाइनिन। इसके पहले वाले का आंसर था, तो इसका भी साइटोकाइनिन ही राइट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, सभी जंतुओं में तंत्रिकीय नियंत्रण एवं संवहन के लिए प्रयुक्त रचनाओं की इकाई को हम क्या कहेंगे? तो इस इकाई को हम न्यूरॉन कहेंगे। याद रखना है, तंत्रिका ऊतक की जो इकाई है उसको हम न्यूरॉन कहते हैं या तंत्रिका कोशिका भी हम कह सकते हैं। यही हमारे शरीर का संवहन एवं नियंत्रण पर काबू करता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित कौन तंत्रिका आवेग का चालन साइट साइटोन की ओर करता है? निम्नलिखित में कौन तंत्रिका आवेग का चालन साइटोन की ओर करता है? साइटोन जो है यह, यह एक न्यूरॉन का ही भाग है। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा डेंड्राइट्स, क्योंकि न्यूरॉन के ऊपरी जो शीर्ष होते हैं उसमें बहुत पतले पतले धागे की तरह निकले होते हैं, उसी को हम डेंड्राइट्स कहते हैं। अगला प्रश्न है, वह रासायनिक पदार्थ जो तंत्रिका आवेग को एक्सोन से दूसरे न्यूरॉन की डेंड्राइट्स में पहुंचाती है क्या कहलाती है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा एसिटाइलोकोलिन। एसिटाइलोकोलिन इसका राइट ऑप्शन होगा। एसिटा एसिटाइलकोलिन इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? एसिटाइलकोलिन, एसिटाइलकोलिन। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, सेरिब्रम तथा डाइएनसेफेलॉन किसका भाग है? तो यह जो है यह अग्र मस्तिष्क का भाग है। मतलब हमारे मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। और सेरिब्रम एवं डाइएनसेफेलॉन जो है यह अग्र मस्तिष्क का ही भाग है। अगला सवाल है, तंतुमय संयोजी ऊतक की बनी एक झिल्ली जो मस्तिष्क को चारों ओर से घेरे रहती है, उस झिल्ली को हम क्या कहेंगे? तो उस झिल्ली को हम मेनिजीज कहेंगे। क्या बोलेंगे? मेनिजीज। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन ऐच्छिक पेशियों की गति का नियंत्रण करती है? तो इसका गति का नियंत्रण कर, जो करती है उसको हम सेरिबेलम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सेरिबेलम। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन मास्टर ग्रंथि है? मतलब किसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो याद रखना है पिट्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं। यह सभी ग्रंथियों पर अपना नियंत्रण बनाए रखती है तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन की सहायता से। अगला प्रश्न है, एपिनेफ्रिन नामक हार्मोन किसके किससे स्रावित होता है? एपिनेफ्रिन जो हार्मोन है किसके द्वारा स्रावित होता है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा एड्रीनल द्वारा। एड्रीनल द्वारा यह स्रावित होता है। अगला प्रश्न है, किस हार्मोन के अधिक स्राव से जाइगैटिज्म मतलब भीमकायत्व नामक बीमारी होती है? इस बीमारी में आदमी जो होता है आवश्यकता से अधिक लंबा हो जाता है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वृद्धि हार्मोन। वृद्धि हार्मोन के बढ़ने से आदमी आवश्यकता से अधिक लंबा हो जाता है, जिस जिस बीमारी को हम भीमकायत्व या जाइगेटिज्म कहते हैं। और जब यह हार्मोन की कमी होती है हमारे शरीर में तो बौनापन नामक स्थिति आ जाती है। अगला सवाल है, वह स्थान जहां एक एक्सॉन दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट से जुड़कर संपर्क स्थापित करता है, उस स्थान को हम क्या बोलेंगे? तो उस स्थान को हम सिनेप्स कहेंगे। क्या बोलेंगे? सिनेप्स। याद रखना है, एक न्यूरॉन का डेंड्राइट दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट से जब जुड़ता है तो उस जोड़ को हम सिनेप्स कहते हैं। क्या कहते हैं? सिनेप्स। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मानव खोपड़ी का वह भाग जहां मस्तिष्क स्थित होता है क्या कहलाता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा क्रेनियम। क्या होगा? क्रेनियम। मतलब क्रे-, मनुष्य के खोपड़ी के क्रेनियम भाग में ही हमारा दिमाग स्थित होता है। अगला सवाल है, मनुष्य के मस्तिष्क का औसत आयतन कितना होता है? तो इसका राइट ऑप्शन होगा सोलह सौ पचास एम एल। कितना होगा? सोलह सौ पचास एम एल। याद रखना है, पुरुष का जो दिमाग का जो आयतन होता है वो सोलह सौ पचास एम एल होता है और स्त्री का तेरह सौ पचास एम एल होता है। और केजी में बात की जाए तो डेढ़ केजी होता है। अगला सवाल है, रक्तचाप तथा श्वसन गति का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो हमारे शरीर में बीपी और श्वसन गति का जो नियंत्रण होता है वह मेडुला ओब्लांगेटा द्वारा होता है। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? तो राइट ऑप्शन होगा ब्रूनर ग्रंथि। ब्रूनर ग्रंथि को हम अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं कह सकते हैं, बाकी ये तीनों ग्रंथि को हम अंतःस्रावी ग्रंथि कह सकते हैं। लास्ट सवाल है, इंसुलिन स्रावित होता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो, जो लैंगरहैंस की दीपिकाओं द्वारा स्रावित होता है। इस तरह यह चैप्टर का भी खत्म हुआ। इसके आगे वाले चैप्टर का नाम जनन है। इस, इस पार्ट का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर जुड़े और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।